नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके official YouTube channel Guruji special classes में। मैं हूं NIMAI SANA, आपके समक्ष उपस्थित हूं Psychology विषय वस्तु को लेकर। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं समावेशी शिक्षा यानी inclusive education टॉपिक पर बेस्ड practice set के बारे में। जैसे कि आप सब जानते हैं कि हम इस टॉपिक को यानी inclusive education को डिटेल में पढ़ चुके हैं, जिसके अंतर्गत हमने सबसे पहले जाना कि वास्तव में inclusive education यानी समावेशी शिक्षा क्या है, इसका क्या अर्थ है और भारत में इसे कब लागू किया गया था, किसके माध्यम से इसको लागू किया गया था। उसके बाद एज अ टीचर समावेशी शिक्षा के अंतर्गत एज अ टीचर का क्या रोल होता है, वैश्विक स्तर पर समावेशी शिक्षा को कब लागू किया गया था, इसके बारे में विचार विमर्श कब किया गया था, कहां पर किया गया था, किस सम्मेलन के माध्यम से किया गया था। और उसके बाद हमने समावेशी शिक्षा को डिटेल में पढ़ा कि समावेशी शिक्षा की क्या विशेषताएं हैं, समावेशी शिक्षा से रिलेटेड आंदोलन कहां पर किए गए थे, कब किए गए थे, किस देश में सबसे पहले आंदोलन किया गया था। उसके बाद समावेशी शिक्षा की क्या आवश्यकताएं हैं, समावेशी शिक्षा के क्या महत्व हैं, समावेशी शिक्षा से रिलेटेड क्या लाभ है, इसके बेनिफिट्स क्या हैं। और उसके बाद भारत में विशेष शिक्षा से रिलेटेड जो भी प्रावधान किए गए हैं उसका वर्णन संविधान के किस भाग में है। इस तरीके से बहुत सारे पॉइंटों पर हमने डिस्कशन किए हैं जो आपके inclusive education से रिलेटेड महत्वपूर्ण पॉइंट है, जहां से आपके एग्जाम्स में सीधे-सीधे प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। हो सकता है कि दो से तीन प्रश्न आपको यहां से देखने को मिल पाए। तो लास्ट क्लासेस के माध्यम से जो भी मैंने inclusive education पर लगभग पांच पार्ट बनाए हैं, जिसके अंतर्गत मैंने आपको inclusive education के बारे में डिटेलिंग की है। आशा करता हूं कि उन सभी कंटेंट को आपने बहुत अच्छे से पढ़ा होगा, उसको समझने की कोशिश की होगी और उसके प्रॉपर नोट्स बनाए होंगे। तो उसी टॉपिक पर आधारित आज की क्लास में हम practice set सॉल्व करेंगे, जिससे आपको ये रियलाइज हो पाएगा कि जो हमने inclusive education में अब तक पढ़े हैं उनसे रिलेटेड आपके एग्जाम्स में किस तरीके के प्रश्न बन सकते हैं। तो चलिए start करते हैं आज की क्लास और जानते हैं आज की क्लास का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। फर्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स कि समावेशी शिक्षा में किस प्रकार के बालकों को शिक्षा दी जाती है। देखिए, जो आपने inclusive education यानी समावेशी शिक्षा के बारे में डिटेल में पढ़ा है, उसके अंतर्गत आपको बताना है कि आपसे सीधा-सीधा प्रश्न पूछा गया है कि समावेशी शिक्षा में किस प्रकार के बालकों को, यानी कि किस टाइप के बालक होते हैं समावेशी शिक्षा के अंतर्गत जिनको शिक्षाएं दी जाती है, तो ये आपको बताना है। ऑप्शन फर्स्ट कहता है कि सामान्य क्षमता वाले बच्चों को, ऑप्शन सेकंड कहता है विशिष्ट क्षमता वाले बच्चों को, ऑप्शन थर्ड कहता है ए और बी दोनों को, और ऑप्शन फोर्थ कहता है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो स्टूडेंट्स, मैंने आपको बार-बार बताए हैं कि समावेशी शिक्षा के अंतर्गत जो हम जिन बच्चों को एजुकेशन देते हैं, जैसे कि आपको पता है कि एजुकेशन सिस्टम जो है वो सबसे पहले था नॉर्मल एजुकेशन सिस्टम, जिसके अंतर्गत सिर्फ सामान्य बच्चों को शिक्षा दी जाती थी। लेकिन उसके बाद थोड़े बहुत एजुकेशन सिस्टम में बदलाव किए गए और एक और एजुकेशन सिस्टम को डेवलप किया गया जिसका नाम है Special Education सिस्टम, जिसके अंतर्गत सिर्फ विशिष्ट बालक यानी जो स्पेशल बच्चे होते हैं उनको एजुकेशन दिया जाता था, यानी नॉर्मल बच्चों को अलग एजुकेशन दिए जाते थे और विशिष्ट यानी स्पेशल बच्चों को अलग। उसके बाद फिर जो बुद्धिजीवी है उन्होंने डिस्कशन किया और उसके बाद एक एजुकेशन सिस्टम को डेवलप किया गया जिसके अंतर्गत नॉर्मल और फिर आपके स्पेशल दोनों को कंबाइन स्कूल में एजुकेशन दिया जाने लगा।
लेकिन क्लासरूम दोनों के अलग अलग थे अब भी, तो उसको हमने कहा इंटीग्रेटेड एजुकेशन सिस्टम। लेकिन उसमें भी कहीं ना कहीं जो है बच्चों के अंदर हीन भावनाएं डेवलप होने लगी, तो उसके बाद एक नया एजुकेशन सिस्टम डेवलप किया गया जिसका नाम है inclusive education सिस्टम, जिसके अंतर्गत हम नॉर्मल यानी कि सामान्य बालक और प्लस स्पेशल यानी कि विशिष्ट बालक, दोनों ही बालकों को यानी कि दोनों ही प्रकार के जो बालक होते हैं, जो बच्चे नॉर्मल होते हैं और जो स्पेशल होते हैं, दोनों ही प्रकार के बालकों को एक ही कक्षा में एक ही अध्यापक से सेम जगह पर समान रूप से बिना भेदभाव किए एजुकेशन प्रदान किए जाते हैं। तो ऐसी एजुकेशन सिस्टम को हम कहते हैं inclusive education सिस्टम यानी समावेशी शिक्षा। तो उसी पर आपसे सीधा सीधा प्रश्न पूछा गया कि समावेशी शिक्षा में किस प्रकार के बालकों को शिक्षा दी जाती है। तो आपको पता है सामान्य क्षमता वाले बच्चे यानी कि नॉर्मल बच्चे भी होते हैं और विशिष्ट यानी कि स्पेशल बच्चे भी होते हैं। इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ए और बी दोनों, यानी कि inclusive education के अंतर्गत स्पेशल प्लस नॉर्मल चाइल्ड दोनों ही प्रकार के बालक उपस्थित होते हैं जिनको हम एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं। तो इसके अंतर्गत इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा सी। आई होप आपने भी क्वेश्चन के राइट ऑप्शंस इजीली लगा लिए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या पूछता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया स्टूडेंट्स कि सृजनात्मकता शिक्षार्थी कौन होता है, यानी कि जो सृजनात्मक शिक्षार्थी होते हैं यानी कि जो क्रिएटिव चिल्ड्रन होते हैं या क्रिएटिव जो स्टूडेंट होते हैं वो कौन होते हैं। तो ऑप्शन फर्स्ट कहता है जो पार्श्व चिंतन और समस्या समाधान में अच्छा हो। ऑप्शन सेकंड कहता है जो पार्श्व चिंतन और समस्या समाधान में अच्छा नहीं। ऑप्शन थर्ड कहता है जो पार्श्व चिंतन में अच्छा हो। और ऑप्शन फोर्थ कहता है जो पार्श्व समस्या समाधान में अच्छा हो। अब आपको बताना है कि कौन से बच्चे क्रिएटिव स्टूडेंट कहलाते हैं। देखिए सृजनात्मक बालक कौन कहलाते हैं ये आपको बताना है। देखिए स्टूडेंट समावेशी शिक्षा के अंतर्गत जो आपके स्पेशल बच्चे होते हैं इसमें दो टाइप के बालक होते हैं जिनको हम डिवाइड करते हैं। एक होते हैं जो एक्स्ट्रा एबिलिटीज के साथ आते हैं। देखिए नॉर्मल बच्चे तो बिल्कुल नॉर्मल होते हैं, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो एक्स्ट्रा एबिलिटी यानी किसी के पास जो है कुछ ज्यादा ही योग्यताएं होती है उनको एक्स्ट्रा एबिलिटीज कहते हैं, और कुछ के पास लेस एबिलिटी यानी कि कुछ कम क्षमताएं होती है। ठीक, तो कम क्षमता और अधिक क्षमता दोनों ही स्पेशल के अंतर्गत काउंट होते हैं। तो जो एक्स्ट्रा एबिलिटीज वाले बालक होते हैं वो कैसे होते हैं, क्रिएटिव बालक हो सकते हैं उसके अंतर्गत। तो उसके अंतर्गत जो बालक होते हैं वो क्या करते हैं, पार्श्व चिंतन, यानी पार्श्व का मतलब होता है कि वो बहुत दूर का चिंतन भी कर लेते हैं और समस्या समाधान भी कर सकते हैं। यानी कि इसमें अगर मैं बात करूं आपसे, जो पार्श्व चिंतन और समस्या समाधान में अच्छा हो, जो पार्श्व चिंतन और समस्या समाधान में अच्छा नहीं हो, और तीसरा ऑप्शन कहता है जो पार्श्व चिंतन में अच्छा हो, और चौथा ऑप्शन कहता है जो पार्श्व समस्या समाधान में अच्छा हो। तो स्टूडेंट सिर्फ बी ऑप्शन जो है वो नेगेटिव है, क्योंकि जो पार्श्व चिंतन तथा समस्या समाधान में अच्छा नहीं हो ये ऑप्शन बिल्कुल रॉन्ग है, क्योंकि इसमें नहीं वर्ड आ गया है, यानी कि जो चिंतन ना कर पाता और जो समस्या समाधान ना कर पाता तो वो तो क्रिएटिव बच्चा हो ही नहीं सकता, इसलिए बी ऑप्शन तो बिल्कुल नहीं हो सकता।
बट अगर हम ऑप्शन ए, सी और डी में देखें तो ए में बताया गया पार्श्व चिंतन में अच्छा हो और समस्या समाधान में भी अच्छा हो, और ऑप्शन सी कहता है सिर्फ पार्श्व चिंतन में अच्छा हो, और ऑप्शन डी कहता है कि सिर्फ समस्या समाधान में यानी कि पार्श्व समस्या समाधान में अच्छा हो। तो इसका मतलब ये जो है, अगर आप ए, सी और डी में देखेंगे तो जो ए ऑप्शन है वो बाकी दो ऑप्शन से बेहतर है, नहीं बेस्ट है, इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा स्टूडेंट्स आपका ए। हालांकि यहाँ पर ना तो सी गलत है और ना ही डी, लेकिन अगर आप ऑप्शंस में देखें तो सी और डी मिक्सअप होकर ऑप्शन ए में बनता है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन होता है आपका ए। क्योंकि आपको पता है सीडीवी के अंतर्गत जो क्वेश्चन के ऑप्शन होते हैं वो सारे नेगेटिव नहीं होते, बट आपको उसमें बेस्ट ऑप्शन को छांटना होता है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन आपका ए बनता है। I hope आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे और इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि भारत में भारत की समावेशी शिक्षा विश्व के किस देश के आंदोलन का परिणाम है। देखिए जो भारत की जो समावेशी शिक्षा है, यानी कि भारत में जो समावेशी शिक्षा inclusive education जो स्टार्ट हुआ है, ये किस देश के आंदोलन का परिणाम है, यानी कि कौन से देश के आंदोलन हुए थे, यानी कौन से देश में आंदोलन हुए थे जिसका प्रभाव भारत पर पड़ा और भारत ने भी समावेशी शिक्षा पर विचार विमर्श किए और अपने देश में भी लागू की। तो ऑप्शन फर्स्ट कहता है फ्रांस के आंदोलन का, ऑप्शन सेकंड कहता है जर्मनी के आंदोलन का, ऑप्शन थर्ड कहता है अमेरिका के आंदोलन का और ऑप्शन फोर्थ कहता है रूस के आंदोलन का। अब आपको बताना है स्टूडेंट्स इस चार ऑप्शन में आपको बेस्ट ऑप्शंस क्या लगता है। अगर आपने समावेशी शिक्षा को डिटेल में पढ़ा होगा तो आप इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन इजीली बता सकते हैं। स्टूडेंट्स मैंने आपको एक टॉपिक कराया था वैश्विक स्तर पर समावेशी शिक्षा, जिसके अंतर्गत मैंने आपको बताया था कि वैश्विक स्तर पर जब समावेशी शिक्षा की शुरुआत हुई तो उसमें मैंने एक पॉइंट आपको बताया था कि सन 1975 में अमेरिका में अमेरिकन कांग्रेस के द्वारा एक आंदोलन छेड़ा गया था जिसमें विशिष्ट बालकों को शिक्षा की मुख्य धारा से जोड़ने पर विचार किया गया था। तो अमेरिका में जो आंदोलन एकत्रित किए गए थे जो विशिष्ट बालकों को शिक्षा की मुख्य धारा से जोड़ने से रिलेटेड सन 1975 में, उसका सीधा सीधा प्रभाव भारत पर पड़ा, जिसने भारत में भी समावेशी शिक्षा के ऊपर विचार विमर्श किए गए और भारत में भी इसको लागू किया गया। तो अगर आपने कंटेंट को डिटेल में देखा होगा तो आप इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन को इजीली टिक कर सकते हैं, और अगर आपने नहीं देखा तो सबसे पहले आप कंटेंट को देखिए, उसको डिटेल में स्टडी कीजिए, उसके हर एक पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने सिर्फ इंपॉर्टेंट पॉइंट को ही आपके लिए कलेक्ट किया है जिसमें मैंने आपको समझाने की कोशिश की है। तो I hope आप इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक पहुंच पाए होंगे कि इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है अमेरिका के आंदोलन, यानी अमेरिका में सन 1975 में अमेरिकन कांग्रेस पार्टी के द्वारा एक आंदोलन छेड़ा गया था जिसका मुख्य विषय यह था कि जो विशिष्ट बालक होते हैं उनको शिक्षा की मुख्य धारा से जोड़ना, यानी कि जो अक्षम बालक होते हैं उनको शिक्षा की मुख्य धारा से जोड़ना उसका ध्येय था। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन होता है आपका अमेरिका के आंदोलन का। I hope आप भी क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक पहुंच पाए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे कहा गया स्टूडेंट्स कि असमर्थ बालकों की शिक्षा के लिए विद्यालय की स्थापना की शुरुआत कब हुई, यानी कि जो असमर्थ बालक होते हैं, यानी कि जो बच्चे असमर्थ होते हैं, किसी क्रिया को सही ढंग से नहीं कर पाते, उनके लिए विद्यालय की स्थापना कब की गई? तो ऑप्शन फर्स्ट कहता है सत्रहवीं शताब्दी में, ऑप्शन सेकंड कहता है सोलहवीं शताब्दी में, ऑप्शन थर्ड कहता है अठारहवीं शताब्दी में और ऑप्शन फोर्थ कहता है उन्नीसवीं शताब्दी में। तो आपको बताना है कि जो असमर्थ बालक होते हैं, यानी कि जो अक्षम बालक होते हैं, जो किसी भी कार्य को सही ढंग से नहीं कर पाते, ऐसे बालकों के लिए जो विद्यालय की स्थापना की गई वो कब की गई थी। तो स्टूडेंट्स, एजुकेशन सिस्टम में जो बदलाव किए गए, एजुकेशन सिस्टम के अंतर्गत सबसे पहले तो नॉर्मल एजुकेशन सिस्टम था जिसके अंतर्गत सिर्फ सामान्य बच्चों को ही शिक्षा दी जाती थी। उसके बाद उसमें बदलाव किया गया और स्पेशल बच्चों को भी शिक्षा की मुख्य धारा से जोड़ा गया। तो ये लगभग अगर आपने कंटेंट को देखा होगा तो आपने इजीली इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शंस लगा लिए होंगे। ये लगभग 18वीं शताब्दी के मध्य में अक्षम बच्चों को शिक्षा के लिए विद्यालय की स्थापना पर विचार विमर्श किया गया, यानी कि जो अक्षम बच्चे होते हैं उनको शिक्षा की मुख्य धारा से जोड़ने पर विचार विमर्श किया गया लगभग 18वीं शताब्दी के मध्य में। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका 18वीं शताब्दी। यानी अगर आपसे पूछा जाए कि असमर्थ बालकों की शिक्षा के लिए विद्यालय की स्थापना की शुरुआत कब हुई, तो आप इजीली बता सकते हैं 18वीं शताब्दी, क्योंकि लगभग 18वीं शताब्दी के मध्य में जाकर जो है इस पर विचार विमर्श किया गया, इसीलिए हमें जो है 18वीं शताब्दी के साथ जाना है। स्टूडेंट्स, अगर आपने कंटेंट को बहुत अच्छे से किया होगा तो आपने इजीली इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शंस लगा लिए होंगे, और अगर आपने नहीं किया है तो सबसे पहले आप कंटेंट को कवर कीजिए और उसके बाद practice set को सॉल्व कीजिए, ताकि आपको जो है आसानी हो इस टॉपिक को करने में, इसके practice set को सॉल्व करने में। आई होप आप भी क्वेश्चंस को समझ पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया स्टूडेंट्स कि शैक्षिक एकीकरण, शैक्षिक एकीकरण शिक्षा की किस व्यवस्था में देखने को मिलता है? यानी कि जो शैक्षिक एकीकरण यानी कि शिक्षा के आधार पर जो एकीकरण है वो शिक्षा की किस व्यवस्था में, यानी कि कौन से व्यवस्था में आपको देखने को मिलते हैं। ऑप्शन फर्स्ट है समावेशी शिक्षा में, ऑप्शन सेकंड है सामान्य शिक्षा में, ऑप्शन थर्ड है विशिष्ट शिक्षा में और ऑप्शन फोर्थ है उद्देश्य परक शिक्षा में। तो स्टूडेंट्स जो शैक्षिक एकीकरण, एकीकरण का मतलब होता है इंटीग्रेशन, यानी इंटीग्रेटेड करना। तो इंटीग्रेटेड करना आपको कौन सी शिक्षा व्यवस्था के अंतर्गत देखने को मिलते हैं? देखिए सामान्य शिक्षा अगर मैं बात करूं तो सामान्य शिक्षा सिर्फ नॉर्मल बच्चे ग्रहण कर सकते हैं, विशिष्ट शिक्षा जो है सिर्फ स्पेशल बच्चे ग्रहण कर सकते हैं, और उद्देश्य परक शिक्षा ये कोई शिक्षा एजुकेशन सिस्टम होता नहीं है। तो बचा हुआ ऑप्शन आपका है समावेशी शिक्षा। और आपको भी पता है कि समावेशी शिक्षा का जो मुख्य ध्येय है वो ये है कि स्पेशल बच्चे प्लस नॉर्मल बच्चे दोनों ही प्रकार के जो बालक होते हैं, यानी कि आपको पता है ज्यादातर आपकी कक्षा में जो बच्चे होंगे वो नॉर्मल बच्चे होंगे, ठीक, और बाकी जो है कुछ फिजिकली कुछ मेंटली डिस्टर्ब बच्चे होंगे जो स्पेशल कैटेगरी में आते हैं। कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जो एक्स्ट्रा एबिलिटीज के साथ होंगे जिनको हम प्रतिभाशाली या फिर प्रखर बुद्धि वाले बालक कहते हैं। तो ये सब स्पेशल बच्चों की कैटेगरी में आते हैं। तो स्पेशल बच्चे हो गए और एक नॉर्मल बच्चे हो गए, दोनों ही प्रकार के जो बालक होते हैं वो समावेशी शिक्षा के अंतर्गत एक ही शिक्षक से एक ही कक्षा में सेम जगह पर सेम तरीके से बिना किसी भेदभाव के एजुकेशन प्राप्त करते हैं। ये आपने समावेशी शिक्षा के अंतर्गत देखा है। तो उसी पर आपसे क्वेश्चंस बनाकर पूछा गया कि शैक्षिक एकीकरण यानी कि शिक्षा के आधार पर जो एकीकरण है वो शिक्षा की किस व्यवस्था में देखने को मिलते हैं। तो अगर आप ऑप्शंस के अकॉर्डिंग भी जाएंगे तो आपको पता है सामान्य शिक्षा में तो सिर्फ सामान्य बच्चे ही शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं, विशिष्ट शिक्षा में सिर्फ विशिष्ट बच्चे, और उद्देश्य परक शिक्षा कोई कैटेगरी होती नहीं है, तो बचा हुआ ऑप्शन समावेशी शिक्षा। और आपको ध्यान रखना है कि समावेशी शिक्षा एक ऐसी शिक्षा प्रणाली है जिसके अंतर्गत किसी भी बालक में भेदभाव की कोई गुंजाइश नहीं होती है, सभी एक साथ एक ही टीचर से समान रूप से किसी के साथ आप पक्षपात नहीं कर सकते। एक ऐसी एजुकेशन सिस्टम जिसमें कोई भेदभाव नहीं होता और एक बेहतर एजुकेशन सिस्टम इसी को ही माना जाता है, और वर्तमान समय में यही एजुकेशन सिस्टम है, तो इसलिए क्वेश्चंस का राइट ऑप्शन भी आपका समावेशी शिक्षा हो जाता है। आशा करता हूं कि आप क्वेश्चंस के जो शब्द है उसको समझ पाए होंगे, उसको समझ पाएंगे तो आपके लिए आसानी हो जाएगी क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक पहुंचना। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या पूछता है। तो नेक्स्ट प्रश्न में आपसे पूछा गया स्टूडेंट्स, समानता के सिद्धांत का अनुपालन किस शिक्षा में होता है। देखिए स्टूडेंट्स, समानता के सिद्धांत ये भी मैंने आपको बता रखा है एक एक पॉइंट के बारे में कि समावेशी शिक्षा से रिलेटेड कौन कौन से महत्वपूर्ण बिंदु होते हैं। तो समानता, देखिए इक्वलिटी मतलब आप बच्चों में भेदभाव नहीं कर सकते, तो कौन सी एजुकेशन सिस्टम में, तो सीधा सीधा ऑप्शन में बताया सामान्य शिक्षा में, ऑप्शन सेकंड बताते हैं विशिष्ट शिक्षा में, ऑप्शन थर्ड है समावेशी शिक्षा में, और ऑप्शन फोर्थ है ये सभी। तो स्टूडेंट सामान्य शिक्षा में आपको पता है सिर्फ सामान्य बच्चे शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं, विशिष्ट बच्चे नहीं कर सकते। इसका मतलब समानता के सिद्धांत का अनुपालन तो सामान्य शिक्षा में होता नहीं है, ठीक। विशिष्ट शिक्षा सिर्फ विशिष्ट बालकों के लिए है, सामान्य बच्चे इसमें एंटर नहीं कर सकते। इसका मतलब यहाँ पर सामान्य बच्चों को लेकर भेदभाव हो रहा है, तो यहाँ पर भी समानता का सिद्धांत नहीं होगा। और जब ऑप्शन ए और बी नहीं हो सकता तो ये सभी ऑप्शन भी कट जाएगा, और आपको सीधा सीधा पता है समावेशी शिक्षा में जो है समानता के सिद्धांत को फॉलो किया जाता है, और ये मैंने आपको कंटेंट के दौरान आपसे डिस्कशन किया हुआ है, तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है समावेशी शिक्षा। आई होप आप क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट प्रश्न आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि समावेशी शिक्षा किस प्रकार कम खर्चीली होती है। देखिए जो समावेशी शिक्षा है इसको बताया गया है कि ये कम खर्चीली यानी कि इसमें कम खर्चा होते हैं कौन सी शिक्षा के अंतर्गत, ठीक। तो समावेशी शिक्षा जो है किस प्रकार कम खर्चीली है, यानी कि जो ज्यादातर जो लोग हैं वो ये मानते हैं या फिर जो आपका एग्जामिनर है वो ये मानते हैं कि जो समावेशी शिक्षा है वो कम खर्चीली है। तो चलिए ऑप्शंस को देखते हैं और ये पता लगाते हैं कि क्यों इन्होंने कम खर्चीली बताया। ऑप्शन फर्स्ट कहता है अध्यापक, विशेषज्ञ, चिकित्सक आदि द्वारा सामान्य बालकों को शिक्षा देने के कारण। ऑप्शन सेकंड कहता है अध्यापक, विशेषज्ञ, चिकित्सक आदि द्वारा अपंग तथा सामान्य दोनों प्रकार के बालकों को एक साथ शिक्षा देने के कारण। ऑप्शन थर्ड कहता है अध्यापक, विशेषज्ञ, चिकित्सक आदि के द्वारा अपंग तथा सामान्य दोनों को अलग-अलग शिक्षा देने के कारण। ऑप्शन थर्ड फोर्थ कहता है अध्यापक, विशेषज्ञ, चिकित्सक आदि के द्वारा अपंग बालकों को शिक्षा देने के कारण। स्टूडेंट्स पहली बात तो ये है कि ये क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आसान क्वेश्चन है। इसके ऑप्शंस को देखकर एक परसेंट के लिए आपको लग सकता है कि बहुत ज़्यादा टफ प्रश्न होगा, बट ऐसे प्रश्न बहुत ज़्यादा आसान होते हैं। ऐसे प्रश्नों के जो राइट ऑप्शन तक पहुंचना बहुत ही ईजी होता है।
तो चलिए मैं आगे बताता हूँ कि हमें जो है इस तरीके के अगर प्रश्न देखने को मिलते हैं तो हमें डरना नहीं है, क्योंकि मैक्सिमम स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं कि वो सोचते हैं कि पता नहीं क्वेश्चंस कैसा है कैसा नहीं है, और वो कंफ्यूज हो जाते हैं और जल्दबाजी में या फिर इग्नोर कर देते हैं ऐसे प्रश्नों को। तो यदि आपके सामने ऐसे ज़्यादा शब्दों वाले ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं या फिर थोड़ा लॉन्ग क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे, क्योंकि ऐसे प्रश्नों को करना सबसे ज़्यादा आसान होता है। सिर्फ आपको दो चार की पॉइंट्स को देखना होता है। ठीक है, तो देखिए पहला ऑप्शन, आशा करता हूं कि जिन्होंने भी कंटेंट को बहुत अच्छे से देखा होगा, क्लासेस को शुरू से अटेंड किए होंगे, उनके लिए प्रश्न बहुत ही ईजी है, और जिन्होंने नहीं देखा वो पहले कंटेंट को देखे तो उनके लिए बहुत ज़्यादा आसान होने वाला है। देखिए ऑप्शन फर्स्ट कहता है अध्यापक, विशेषज्ञ और चिकित्सक आदि द्वारा सामान्य बालकों को शिक्षा देने के कारण। पहली बात तो ये सामान्य बालकों को शिक्षा देने के कारण, जहां पर सामान्य बालकों को शिक्षा दिया जाता है उसको हम कहते हैं नॉर्मल एजुकेशन सिस्टम, यानी सामान्य शिक्षा प्रणाली। तो इसलिए ये ऑप्शन तो नहीं हो सकता, क्योंकि बात की जा रही है समावेशी शिक्षा के बारे में और सिर्फ सामान्य बच्चों की बात की जा रही है, इसका मतलब ये नहीं हो सकता। दूसरा ऑप्शन कहता है अध्यापक, विशेषज्ञ, चिकित्सक आदि द्वारा अपंग और सामान्य दोनों प्रकार के बालकों को एक साथ शिक्षा देने के कारण। ऑप्शन थोड़ा बहुत ठीक है, क्योंकि यहाँ पर अपंग का मतलब है विशिष्ट और सामान्य का मतलब होता है नॉर्मल, यानी दोनों ही प्रकार के बालकों को एक साथ शिक्षा देने के कारण। बट स्टूडेंट्स बाकी दो ऑप्शंस भी देखना जरूरी है, क्योंकि हो सकता है कि इससे भी बेहतर ऑप्शन आपको सी और डी में देखने को मिल जाए, इसलिए इग्नोर नहीं करना है, आपको पहले चारों ऑप्शन देखने हैं। ठीक, तीसरा ऑप्शन कहता है अध्यापक, विशेषज्ञ, चिकित्सक आदि द्वारा अपंग तथा सामान्य दोनों को अलग अलग शिक्षा। यहाँ पर देखिए अलग अलग शिक्षा की बात की जा रही है, इसका मतलब समावेशी शिक्षा में आपको एक साथ शिक्षा देने की बात की जाती है, इसीलिए आपका सी ऑप्शन नहीं हो सकता। और अध्यापक, विशेषज्ञ, चिकित्सक आदि द्वारा अपंग बालकों को शिक्षा देने के लिए, यानी अपंग बालकों का मतलब सिर्फ विशिष्ट बालकों की बात की जा रही है, इसलिए ऑप्शन डी भी नहीं हो सकता। तो बचा हुआ ऑप्शन आपका बी राइट ऑप्शन है, क्योंकि यहाँ पर अपंग का मतलब होता है विशिष्ट से और सामान्य का मतलब होता है नॉर्मल, और आपको पता है समावेशी शिक्षा में सामान्य और विशिष्ट दोनों प्रकार के बालकों को एक साथ शिक्षा दिया जाता है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन होता है आपका बी। स्टूडेंट्स मैंने आपको बार बार बताया कि समावेशी शिक्षा से रिलेटेड जो भी मैं बातें आपको बता रहा हूं, यहां से आपको सीधा सीधा प्रश्न देखने को मिलेगा, और यहां से क्वेश्चंस आप समझ पा रहे होंगे कि अभी तक ज्यादातर प्रश्न जो है वो समावेशी शिक्षा में सिर्फ दो ही कीवर्ड, स्पेशल प्लस नॉर्मल, अगर इन दोनों बातों को आप ध्यान रखेंगे तो ज्यादातर क्वेश्चन जो है उसी फॉर्मेट में बने हैं, लेकिन पूछने के तरीके अलग अलग हैं। तो यही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप बातों को समझें, क्योंकि जब आप समझेंगे तभी आपके लिए वो प्रश्न आसान हो जाएंगे। अगर आप रटते फिरेंगे तो जब एक नया प्रश्न आपके सामने देखने को मिलेगा तो वहां पर आप कंफ्यूज हो जाएंगे, क्योंकि हो सकता है कि आप रटे हुए क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चन पढ़ के गए, लेकिन वहां से कोई क्वेश्चन आया नहीं, क्योंकि क्वेश्चन जो है एग्जामिनर ने न्यू बनाया है, तो न्यू बनाएगा तो आपके पीछे क्वेश्चन से तो आएगा नहीं वो सीधा सीधा। तो यहाँ पर बात होती है अंडरस्टैंडिंग की, और आपको पता है कि आज की एजुकेशन सिस्टम जो है वो बाल केंद्रित है, यानी कि सब कुछ जो है अंडरस्टैंडिंग पर डेवलप है। तो इसका मतलब अगर एज अ टीचर आप अंडरस्टैंडिंग बेस्ड स्टडी नहीं करेंगे तो आप बच्चों को कैसे अंडरस्टैंडिंग बेस्ड स्टडी करा पाएंगे। कहीं ना कहीं हमारे देश की यही विडंबना है कि जो पहले के टीचर थे और अब के टीचर में बहुत ज़्यादा आपको डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं और आने वाले समय में और ज़्यादा देखने को मिलेंगे, क्योंकि कंपटीशन कुछ ज़्यादा ही बेहतर हो गया है और यहाँ पर जो टीचर नियुक्त होंगे वो बेस्ट ही होंगे। तो इसीलिए आप समझ पा रहे होंगे कि जो एग्जामिनर है उसका माइंड सेटअप क्या है, क्वेश्चंस को किस किस फॉर्मेट में कैसे कैसे घुमा घुमा के आपसे पूछे जा रहे हैं। आशा करता हूं कि ये जो भी प्रश्न मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूं, प्रश्नों को देखकर अगर आपने कंटेंट को बहुत अच्छे से कवर किया तो आपको बहुत मजा आ रहा होगा। अगर आपको अच्छा लग रहा है, इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस लग रहे हैं, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइए, ताकि उससे मुझे थोड़ा मोटिवेशन मिले और मैं आपके लिए और बेहतर से बेहतर क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आऊं और कंटेंट को भी और बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश करूं। तो स्टूडेंट्स, अगर आप इस तरीके से कमेंट करेंगे तो मुझे थोड़ा मोटिवेशन मिलेगा और फिर मुझे आइडिया भी हो पाएगा कि शायद मैं कुछ सही कर रहा हूं या फिर मुझे और थोड़ा चेंजेस करने हैं अपनी टेक्निक्स में। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि समावेशी शिक्षा में कौन कौन से सामाजिक मूल्यों का विकास होता है, यानी कि जो समावेशी शिक्षा आप inclusive education पढ़ते हैं उनके अंतर्गत सामाजिक मूल्यों का विकास, कौन कौन से सामाजिक मूल्य यानी सोशल वैल्यूज का डेवलपमेंट होता है। ऑप्शन फर्स्ट कहता है भाईचारा, ऑप्शन सेकंड कहता है दयालुता, ऑप्शन थर्ड कहता है समायोजन और ऑप्शन फोर्थ कहता है ये सभी। तो स्टूडेंट, समावेशी शिक्षा के अंतर्गत जो आपके सामाजिक मूल्यों का विकास होता है उसमें एक तो आपके भाईचारा, मतलब आप एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेशन बिठाते हैं, क्योंकि समावेशी शिक्षा के अंतर्गत आपको पता है नॉर्मल प्लस स्पेशल दोनों ही प्रकार के बालक होते हैं। तो दोनों ही प्रकार के जब बालक होंगे तो दोनों में आपस में भाईचारा डेवलप होने चाहिए। दूसरी बात यह है, ये भाईचारा आपको पता है एक पॉजिटिव वर्ड्स है, क्योंकि भाईचारा होना जरूरी है। दयालुता, दयालुता का मतलब होता है कि जो मर्सीफुलनेस, यानी कि आप एक दूसरे के प्रति दया भावना रखें, आप दूसरों को जो है गलत नज़रों से ना देखें, दूसरों के लिए हेल्प करने की आपकी विचारधारा होनी चाहिए। तो ये भी आपका एक राइट यानी पॉजिटिव वर्ड्स है और ये भी राइट ऑप्शन है। और समायोजन का मतलब होता है स्टूडेंट्स एडजस्टमेंट, यानी कि आप अगर आपको किसी बच्चे से प्रॉब्लम भी हो रही है तो आपको एडजस्टमेंट करने की ज़रूरत है, क्योंकि हो सकता है कि जो बच्चा वो स्पेशल है उसे थोड़ा सा समझने में दिक्कत हो या उसे थोड़ा सीखने में उसकी जो गति है, सीखने की गति वो थोड़ा कम हो, तो इसलिए आपको एडजस्टमेंट करना भी आना चाहिए। और एक बेहतर व्यक्ति वही होता है जो एडजस्टमेंट कर सकता है, जिसके अंदर दयालुता का भावना हो, जिसके अंदर भाईचारे वाली भावना हो। तो ये सभी गतिविधियां जो है पॉजिटिव पॉइंट से तीनों के तीनों ऑप्शन, और ये कहीं ना कहीं आपको समावेशी शिक्षा में प्रेफर करती हैं, इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन होता है आपका ये सभी। आशा करता हूं कि आप भी क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक इजीली पहुंच पाए होंगे, क्योंकि तीनों ही ऑप्शन आपके पॉजिटिव है और समावेशी शिक्षा इसी को ही प्रेफर करती है। आई होप आपको भी ये क्वेश्चंस क्लियर हो पाया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चंस पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन्थ आपसे क्या पूछता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया स्टूडेंट्स की समस्या के अर्थ जानने की योग्यता, वातावरण के दोषों, कमियों एवं रिक्तियों के प्रति सजगता जैसी विशेषता किस प्रकार के बालकों में देखी जाती है। देखिए, समस्या के अर्थ जानने की योग्यता यानी कि जो प्रॉब्लम है आपके पास उस प्रॉब्लम का जो मीनिंग है उसको जानने की योग्यता, वातावरण के दोष यानी कि जो भी एनवायरनमेंट के जो प्रॉब्लम्स है, दोष है, कमियां हैं एवं रिक्ति यानी कि जो भी प्रॉब्लम आपकी खाली रह गई हैं उसके प्रति सजगता यानी कि क्या कमी है, क्या दोष है और क्या चीज़ नहीं होनी चाहिए, क्या चीज़ खाली हो गई है, इस प्रकार की जो सजगता है जैसी विशेषताओं के बारे में किस प्रकार के बालकों में देखी जाती है, यानी कि कौन से बालक ऐसे होते हैं जो अपनी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकाल लेते हैं, जो भी कमियां हैं, जो भी दोष हैं, जो भी रिक्तियां खाली रह जाती है, उनके प्रति कैसे सजग होते हैं, कैसे एक्टिव होते हैं, किस प्रकार के बालकों में आप देख सकते हैं। ऑप्शन फर्स्ट कहता है सृजनशील बालकों में, ऑप्शन सेकंड कहता है योग्य बालकों में, ऑप्शन थर्ड कहता है ऊर्जावान बालकों में और ऑप्शन फोर्थ कहता है सामान्य बालकों में। तो स्टूडेंट्स आपको बताना है कि जो समस्या के अर्थ होते हैं उस समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता कौन से बालक में, वातावरण में क्या दोष हैं, क्या कमियां हैं, कौन-कौन से पॉइंट जो है गलत हो गए हैं, कौन-कौन से को हमें दोबारा से नहीं दोहराना है, इस प्रकार से एनवायरनमेंट को पहचानने के लिए जो सजगता है, जो जागरूकता है, ये किस प्रकार के बालकों में आप देख सकते हैं, सृजनशील बालकों में, योग्य बालकों में, ऊर्जावान बालकों में या सामान्य बालकों में। अगर मैं बात करूं स्टूडेंट्स योग्य बालक, आप किसे कहेंगे कि ये बालक योग्य हैं? देखिए आप किसी बच्चे के सामने कोई नया प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगा तो आप उसको ये नहीं कि आप पहले से आपको पता है कि हाँ बच्चा जो है आने वाले समय में आपके सामने ये वाले प्रॉब्लम आने वाले। जैसे आपको पता है कि किसी को नहीं पता था कि कोरोना वायरस जैसे एक वायरस आपके सामने आकर खड़ा हो जाएगा जो पूरे जो, अ, यूनिवर्स है उसको एक जगह स्थिर कर देगा, ठीक। तो ये आप ये नहीं कह सकते कि बालक योग्य हो गया या किसी भी सिचुएशंस के लिए तैयार हो गया। आपको भी नहीं पता कि कल आपके सामने क्या होने वाला है या कल आपका दिन कैसा जाने वाला है, ठीक। तो योग्य बालक हम किसे कह सकते हैं? योग्य बालक जिसको आपने पहले जो चीजें हैं जिसको सिखा रखा है उनसे, उन सब चीजों से रिलेटेड अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो उनको फेस कर सकता है। लेकिन अगर कोई नई प्रॉब्लम उसके सामने आ जाए तो इसलिए योग्य बालक जो है वो सही ऑप्शन नहीं है। ऊर्जावान बालक, अब मान लीजिए कि कोई बहुत ज्यादा ताकतवर है तो क्या वो हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाल सकता है? जैसे फॉर एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता दूं खली या फिर अंडरटेकर, ये बहुत ज्यादा ताकतवर या शक्तिशाली व्यक्ति है, ठीक है, लेकिन क्या वो कोरोना वायरस को सॉल्व कर सकते? तो ऊर्जावान बालकों से कोई लेना देना नहीं है। चौथा ऑप्शन आपका बचता है सामान्य बालकों। देखिए सामान्य बालक जो है हर समस्या का समाधान तो वो नहीं कर सकता। बचा हुआ ऑप्शन सृजनशील बालक, और आपको पता है क्रिएटिविटी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज की डेट में जो आधुनिक शिक्षा है वो बाल केंद्रित है। जिस बच्चे में जिस प्रकार की क्वालिटी है उसको निखारना एक टीचर का रोल होता है। जैसे कि आपको पता है फ्रोबेल ने किंडरगार्टन विधि दी, उसके अंतर्गत उन्होंने कहा है कि एक शिक्षक जो है मालिक के समान होता है, ठीक। अब एक जैसे एक बाग होते हैं, गार्डन होते हैं, तो गार्डन में एक माली क्या करता है, जो पौधे होते हैं उसकी देखभाल करते हैं, उसकी केयर करते हैं। अब जो पौधे हैं वो अपने हिसाब से जैसा उसको एनवायरनमेंट मिलता है उसी के अनुरूप वो बड़ा होता है। अब ये तो नहीं कि जो है माली पहले से बता देगा कि बालक में क्या होना चाहिए या फिर पौधे किस तरीके से बड़े होने चाहिए, ऐसे बड़े नहीं ऐसे बड़े होने चाहिए, ठीक है, या फिर उसकी चौड़ाई ज़्यादा होनी चाहिए, हाइट कम होनी चाहिए, ये डिसाइड नहीं कर सकता। हाँ, पौधे को वो सही ढंग से उसकी केयर कर सकते हैं, सही समय पर उसे पानी देना, सही समय पर उसका सही तरीके से उपचार करना, ये माली के वश में है। बट वो बालक या वो पौधा किस तरीके से डेवलप होगा वो स्वयं के नेचर पर डिपेंड करता है। इसी तरीके से एक टीचर का भी रोल यही होता है कि जब आप अपनी कक्षा में जाए तो आपके पास जो बालक हैं उन बालकों के लिए जितना ज्यादा अच्छा से अच्छा एनवायरनमेंट आप क्रिएट कर सकते हैं, डेवलप कर सकते हैं, तो उनको उनको बनाकर दीजिए, ठीक है, उनको स्वयं आगे बढ़ने के मौके दीजिए।
उनको स्वयं प्रॉब्लम्स उनके सामने लेकर आइए और देखिए कि वो प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व करते हैं। ठीक, तो इस तरीके से टीचर का रोल होता है, ना कि टीचर का रोल ये है कि उनके ऊपर कोई भी कंडीशन, कोई भी जिम्मेदारी को थोपना नहीं, आपको थोपना नहीं है, आपको बस एक माहौल क्रिएट करके देना है जिसमें बच्चे अपने ज्ञान का निर्माण स्वयं कर सके। जैसे कि आप सब जो है टेट, C-TET या फिर UP-TET क्वालिफाइड स्टूडेंट्स हैं, तो आपको समझाने की ज़्यादा आवश्यकता नहीं है। आपने C-TET या फिर UP-TET के दौरान जीन पियाजे को बहुत अच्छे से पढ़ा होगा। जो C-TET क्वालिफाइड है उनके लिए बेस्ट है, क्योंकि जीन पियाजे से रिलेटेड तीन या दो प्रश्न तो कंपलसरी है ही C-TET में, ठीक, बट UP-TET में भी आपसे सीधे सीधे पूछे जाते हैं। तो स्टूडेंट्स जब आप जीन पियाजे को पढ़ते हैं तो जीन पियाजे कहते हैं कि बच्चे ज्ञान का निर्माण स्वयं करते हैं। अब स्वयं कैसे करेंगे? जब आप उनके सामने प्रॉब्लम देंगे और वो खुद से उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो वो जो ज्ञान प्राप्त करेंगे उनको लंबे समय तक याद होगा। तो ये कौन से बच्चे करते हैं? इसीलिए जीन पियाजे ने जो छोटे बच्चे होते हैं उनको नन्हा वैज्ञानिक कहा है, क्योंकि वो मानते हैं कि बच्चे क्रिएटिव होते हैं। आपने देखा होगा कि जो छोटे बच्चे होते हैं वो हजारों सवाल करते हैं अपने पेरेंट्स से, मम्मी से या पापा से, जो भी उनके आसपास होते हैं, या दादी से, हजारों प्रश्न करते हैं, ये ऐसा क्यों है, कब है, क्यों है, कैसे हुआ, ऐसे क्यों हुआ। तो इस तरीके से हजारों सवाल करते हैं। तो वो बच्चे कैसे होते हैं? क्रिएटिव होते हैं, तभी तो वो बहुत सारे सवाल करते हैं, क्योंकि साइंटिस्ट लोग भी जो है हर बात से सेटिस्फाइड नहीं होते, वो हर चीज़ के तह तक जाना पसंद करते हैं। तो इसीलिए जो छोटे बच्चे होते हैं वो भी कहीं ना कहीं क्रिएटिव बालकों में आते हैं। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन भी आपका होता है सृजनशील बालक, क्योंकि सृजनशील बालक जो है वो कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव वर्ड्स यानी क्रिएटिविटी को दर्शाता है, क्योंकि आज की बाल केंद्रित शिक्षा ऐसे क्रिएटिव बच्चे को डेवलप करने पर आधारित है। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन आपका बनता है सृजनशील बालक। आशा करता हूँ कि आप भी क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक पहुंच पाए होंगे, और अगर नहीं भी पहुंच पाए होंगे तो क्वेश्चन को समझ पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और इस practice set का लास्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, टेंथ क्वेश्चन, शारीरिक दक्षता के आधार पर अक्षम बालकों की श्रेणी में किसे रखा जाता है? यानी कि जो शारीरिक दक्षता है, यानी कि जो फिजिकली जो दक्षता है, जो फिजिकली दक्षता है उसके आधार पर अक्षम बालकों को श्रेणी में किसे रखा जाता है? यानी कि जो अक्षम बालक होते हैं, यानी कि जो स्पेशल बालक होते हैं, जो अक्षम होते हैं, असमर्थ होते हैं, वो शारीरिक दक्षता के आधार पर जो अक्षम बालकों की श्रेणी में किसको रखा जाता है? ऑप्शन फर्स्ट कहता है दृष्टि बाधित, ऑप्शन सेकंड कहता है श्रवण बाधित, ऑप्शन थर्ड कहता है वाक दोष, और ऑप्शन फोर्थ कहता है ये सभी। तो स्टूडेंट्स अगर मैं आपको बता दूं दृष्टि बाधित यानी कि उसके जो है दृष्टि से रिलेटेड जो दिक्कत होती है उसको दृष्टि बाधित कहते हैं, यानी कि जिनको देखने में प्रॉब्लम होती है, तो कहीं ना कहीं वो उसके फिजिकली पार्ट से रिलेट करता है, कहीं ना कहीं उसका जो है फिजिकली वो कहीं ना कहीं अक्षम है, ठीक। दूसरा होता है आपका ऑप्शन श्रवण बाधित। श्रवण बाधित का मतलब होता है स्टूडेंट जो सुनने से प्रॉब्लम होती है, जिनको हियरिंग इंपेयरमेंट होती है, यानी कहीं ना कहीं उनके इंद्रियां जो कान है वो कहीं ना कहीं अक्षम है, तो वो भी उसके फिजिकल पार्ट से रिलेट होता है, यानी कि फिजिकल इंपेयरमेंट है उसमें भी। और वाक दोष, वाक दोष का मतलब होता है स्टूडेंट्स बोलने से रिलेटेड, यानी तुतलाना या फिर हकलाना या फिर नाक से बोलना, तो ये भी कहीं ना कहीं उसके जो है शारीरिक दक्षता से रिलेट करते हैं। तो तीनों ही ऑप्शन उसके शारीरिक दक्षता से रिलेट करते हैं और आपसे पूछा गया कि शारीरिक दक्षता के आधार पर अक्षम बालकों को श्रेणी में, अक्षम बालकों की श्रेणी में किसे रखा जाता है। तो अगर मैं शारीरिक दक्षता के आधार पर बताऊं अक्षम बालकों की श्रेणी में, तो तीनों ही दृष्टिबाधित, श्रवण बाधित और वाक दोष, ये तीनों के तीनों जो है वो शारीरिक दक्षता की कैटेगरी में आते हैं। ठीक है, तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका ये सभी। आई होप आप भी क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक पहुंच पाए होंगे और इस प्रश्न को भी समझ पाए होंगे। तो स्टूडेंट्स, आपने देखा कि समावेशी शिक्षा से रिलेटेड जो हमने कंटेंट किए हैं उस पर बेस्ड किस तरीके के आपके एग्जाम्स में प्रश्न बनते हैं और बन सकते हैं। इसी तरीके के प्रश्न आपके SUPER-TET Exam में सीधे-सीधे आपको देखने को मिलेंगे। तो यदि आप इस टॉपिक से रिलेटेड जो भी दो से तीन प्रश्न आपके एग्जाम्स में पूछे जाएं उनको यदि आप कंफर्म करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप समावेशी शिक्षा के जो मैंने पांच भाग बताए हैं, जिसके अंतर्गत मैंने समावेशी शिक्षा को डिटेल में बताया है, डिस्कशन किया आपके साथ, उनको पहले आप देखिए। उसके बाद आप ऐसे practice set को सॉल्व कीजिए। इस पर बेस्ड मैं और भी चार practice set लेकर आऊँगा जिसमें लगभग आपको पचास क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा। तो इस टॉपिक से रिलेटेड जो भी एक, दो या तीन प्रश्न जो भी आपसे पूछे जाएंगे वो एक भी प्रश्न आपका बाहर नहीं होगा, इतना मैं आपको श्योरिटी देता हूं। आशा करता हूं कि यहाँ तक जो भी मैंने आपको बातें बताई हैं वो सब क्लियर हो पाए होंगे। अगर आपको किसी भी पॉइंट्स को लेकर कोई डाउट्स आपके मन में बनता है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, मैं कोशिश करूंगा कि आपके डाउट्स को क्लियर करूं। और अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी हो तो भी आप अपने जो भावनाएं हैं वो मुझे व्यक्त कीजिए, ताकि मुझे थोड़ा सा आइडिया हो पाए कि मैं सही कर पा रहा हूं या गलत हो रहा है मेरे से। कोई भी पॉइंट्स अगर आपको लगता है कि इसमें मुझे सुधार करने की आवश्यकता है तो आप मुझे सुझाव दे सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा कि इस चीज़ को दोबारा ना करूँ। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरीके के बेनिफिशियल वीडियो जब भी मैं आपके लिए बनाऊं तो आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद, जय हिंद।